नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों यहां पे मैं आप सभी के साथ बात करने वाला हूं टाटा पावर के स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक के लिए आज का दिन काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज कंपनी की ऑफिशियल्स जो है वो मीट करने वाले, मिलने वाले किससे? JP Morgan से। यहाँ पे इन्वेस्टर्स मीट चल रहा है, JP Morgan के सामने अपनी आगे के लिए डिटेल्स दी जाएंगी कि भाई कैसा दिखता है इन्हें अपना आगे का कारोबार। अब मैं आपको बताऊं, इसी से रिलेटेड आज एक स्टॉक एक्शन में था बाजार में और उस शेयर में आज आठ परसेंट की रैली बनी है क्योंकि उन्होंने अपने इन्वेस्टर्स को आगे के जो आउटलुक हैं वो बताए और वो उन्हें बहुत पॉजिटिव लगे, जिसके बाद स्टॉक आज आठ परसेंट भागता हुआ दिखाई। देखिए आप, मैं, हम नॉर्मली रिटेल इन्वेस्टर तो डायरेक्ट मिल नहीं सकते, प्रमोटर्स से, कंपनी से बात नहीं कर सकते, लेकिन ये जो बड़े-बड़े ब्रोकरेज हाउसेस, ब्रोकरेज फर्म होती हैं जो रिपोर्ट्स निकालती हैं, ये डायरेक्ट मिलती हैं, बात करती हैं, आगे का आउटलुक देखती हैं, उसके बाद खुद निवेश करती हैं उस कंपनी में। एक कंपनी को भी पैसा चाहिए अपने कारोबार को बढ़ाने के लिए, वो लोग इन्हें प्रोवाइड करते हैं अगर इन्हें आगे स्कोप दिखता है तो। तो इसलिए होता है बड़े लोगों के साथ Investors Meet. तो आज के सेशन में टाटा पावर का है, पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल के साथ समझाने की कोशिश करता हूं। आज का स्टार परफॉर्मर एस्कॉर्ट्स को देखें आप तो लगभग स्टॉक में आज जो रैली बनी है वो आठ परसेंट तक की रैली आप सभी ने देखी, और ये रैली केवल और केवल एक ही वजह से आई है क्योंकि इनका भी इन्वेस्टर मीट था और वहां इनकी जो आगे के आउटलुक है वो बहुत तगड़ा था। इन्होंने कहा हम मार्केट शेयर गेन करेंगे, इन्होंने अपने रिटर्न ऑन इक्विटी का आगे के लिए गाइडेंस दी, तो वो बहुत ही ज़्यादा तंगड़ी थी जो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा पसंद आई बाजार को और उसके बाद शेयर में काफ़ी शानदार रैली। आज टाटा पावर का भी इन्वेस्टर मीट चल रहा है, आप देखते हैं JP Morgan की तरफ से क्या राय निकल के आती है, और इसलिए ये आपको समझ में आना चाहिए कि अपने आप में कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब टाटा पावर के बारे में जितनी डिटेल्स हमारे पास है उतनी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। टाटा पावर आगे के लिए दो थर्मल प्लांट लगा रही है, ये आपको पता ही होगा। I think six, um, uh, megawatt दो हैं तो छः छः बारह, टोटल बारह मेगावाट के थर्मल प्लांट लगा रही है। कंपनी का अगले पांच साल एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक लगभग लगभग एफ वाई ट्वेंटी थ्री तक, in fact F Y twenty three चली रहा है, एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक। इस एफ वाई ट्वेंटी थ्री में कंपनी ने अराउंड फोर्टीन थाउजेंड करोड़ का निवेश करा है, केपेक्स करा है, निवेश नहीं केपेक्स जिसे कहते हैं, और टोटल ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ का केपेक्स करना चाहते हैं, जिसमें से जो टेन, आ, फोर्टीन थाउजेंड करोड़ इस वित्त वर्ष में हुआ है उसमें से टेन थाउजेंड करोड़ रिन्यूअल्स में हुआ है। कंपनी के जब क्वार्टर टू के नंबर्स आए तो आपने देखा कि रिन्यूअल से अच्छा खासा कहीं ना कहीं कंपनी प्रॉफिट भी निकालते हुए दिख रही है, जो कि आगे के लिए बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव आउटलुक देती है कंपनी को। कंपनी के बारे में बात करें तो लगभग सत्तर हजार करोड़ का मार्केट कैप है कंपनी का। स्टॉक का पीई ट्वेंटी सेवन का है, बुक वैल्यू पर शेयर एटी रुपीज की है, जिसके सामने स्टॉक टू ट्वेंटी पर ट्रेड करता है, तो ऑलमोस्ट थ्री टाइम की बुक वैल्यू पर ट्रेड करता है। एट पॉइंट फोर टू का रिटर्न ऑन इक्विटी, जिसे मुझे लगता है थोड़ा सा बढ़ना चाहिए। रिटर्न ऑन कैपिटल में नाइन पॉइंट थ्री जीरो का है, डिविडेंड यील्ड ऑलमोस्ट एक परसेंट की है। शेयर में बात करें तो नेगेटिव ज्यादा दिख रहा है, पॉजिटिव कम दिख रही है।
अगर इसका पीयर कंपैरिजन करें तो ये स्टॉक बाकी के मुकाबले थोड़ा महंगा दिखता है पीयर कंपैरिजन में, तो ये एक चीज आपको पता होनी चाहिए। नतीजों की बात करें तो कंपनी ने सितंबर क्वार्टर में 935 करोड़ का प्रॉफिट किया था। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो ये 506 करोड़ से बढ़कर 935 करोड़ का था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 884 करोड़ से बढ़कर 935 करोड़ पे आया। मार्जिन्स की बात करें तो 12% से बढ़कर 13% पे आई। Quarter on quarter year on year basis पे देखें तो 14% से घटकर 13% पे आई है। रेवेन्यू सेल्स की बात करें तो 14,000 करोड़ की सेल्स कंपनी ने करी है और ईयर ऑन ईयर बेस पे देखें तो 9,800 करोड़ से बढ़कर ये 14,000 करोड़ पे आते हुए देखिए आपको sales. Year on year basis पे मैं आपको साल दर साल इनका प्रॉफिट बताना चाहूंगा तो कंपनी 2017 में अराउंड 1100 करोड़ का पैट निकाल रही थी, 18 में 2600 करोड़ का, 19 में 2606 करोड़ का और 2020 में 1300 करोड़ का, यानी कि गिर गया प्रॉफिट, आधा रह गया। 21 में 1400 करोड़ का, 22 में अभी 2156 करोड़ पे आ चुका है और टीटीएम बेसिस पे देखें तो 3000 करोड़ से ऊपर निकल चुका है अभी तक। अर्निंग पर शेयर कंपनी का इंक्रीज हो गया 5.45 रुपीस पे आ गया है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में आपके साथ शेयर करूँ तो प्रमोटर्स 46.86% स्टेक होल्ड करते हैं, F I I ten percent stake hold करते हैं, D I I fourteen percent, retail investors twenty eight percent. तो ये कहीं ना कहीं शेयर होल्डिंग पैटर्न है जो कि मिक्स्ड है। कंपनी की कैश कन्वर्सन साइकिल देखें तो 51 डेज का है, जो कि 58 डेज से घटकर 51 हुआ है, तो ये अच्छी बात है, जितना कम होता है उतना अच्छा है। शेयर्स की बात करें तो रिजर्व्स कंपनी के पास 25,000 करोड़ का है और बोरोइंग्स ट्वेंटी, सॉरी, रिजर्व्स 25,000 करोड़ है, लेकिन बोरोइंग्स 53,000 करोड़ है। तो रिजर्व से डबल बोरोइंग्स है कंपनी के पास, जिसमें से शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कुछ भी नहीं दिखता। अदर बोरोइंग्स में सारा का सारा अमाउंट आ रहा है, तो ये थोड़ा एक इंटरेस्टिंग सी चीज दिख रही है। तो ये कहीं ना कहीं मेरी तरफ से जानकारी टाटा पावर के स्टॉक के लिए। होप आपको वीडियो समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.